आप सुन रहे हैं खास ओडियो सिरीज शांती दीर कहानी भारती सेना के एक नायाब युद्धा की एपिसोड 40 पहचाना नहीं मुझे महभूब कप्तान वीरेंद्र पताब जवाब देते हैं अगर मैंने रनवीर को साप के बिल में हाथ डालने को कहा होता तो मुझे जरा सीबी घबराहट नहीं होती सर उसे साप के बिल में घुसकर उसे पकड़ने की आदत है वो जानवरों और उनसे पैदा हुए खत्रों से रोज खेलता है मुझे यहांके इनसानों के बज़ा से रनवीर की चिंता सफा रही है यहां हर कोई अपनी जान बचाने के लिए कब अपना रूप बदल सकता है इसका कोई ठिकाना नहीं रनवीर को इनसानों की ये फित्रत समझ में नहीं आती है उसकी यही सबसे बड़ी कमजोरी है नायल्स और उसके पुलिस बल पर मुझे एक दम भरोसा नहीं है और चाल्स से तो आप खुद ही डील कर चुके हैं रनवीर इन सब के बीच कहीं किसी दोविधा में ना पड़ जाए और जिसका असर उसके नाचरल इंस्टिंक्स पर ना पड़ जाए क्योंकि मैंने इस डाक स्टार लाइट के उगरवादियों की फितरत को अच्छी तरह से पहचान लिया है जान लेना या जान देना उनके लिए कोई बड़ी बात नहीं है लूटमार, आगजनी, बलातकार और खून बहाकर वो लोगों में दहशत फिलाने में माहिर है उन्हें ऐसे काम को अंजाम देने में जरा सी भी हिचचाहट नहीं होती क्योंकि इस दहशत की वज़ा से ही वो अभी तक जिन्दा है यहां के लोगों का विवेक इस दहशत के सामने अपने घुटने टेक चुका है और वो उनसे अपनी जान छोडाने के लिए बे हिचचग जूड बोल सकते हैं और रनवीर को धोका दे सकते हैं रनवीर की शक्ती उसकी तेज गती से स्थिती को भापने और फिर विजली की गती से उस स्थिती में जवाब देने में चिपी हुई है अगर इन्वे से किसी ने भी उसे मुसीबत में डाल कर धोका दिया तो मुझे डर है कि उसका सर रनवीर की गती पर भी पड़ेगा यह उसके लिए घा तक हो सकती है क्योंकि वो सही आकलन नहीं कर पाएगा कि अपने दुश्मन पर आक्रमण करे या फिर उसके निशाने से हट जाए उधर नाइल्स के ओफिस में रनवीर आगे क्या करना है इसके बारे में सोच रहा था उसे पता था कि वो जिन लोगों के बीच में है उन पर रती भर भी विश्वास नहीं किया जा सकता तभी नाइल्स उसके पास आया और कहा मैं सबत सकता हूँ सब इंस्पेक्टर कि तुम हमारे पुलिस डेपार्टमेंट के बारे में क्या विचार रखते हो लेकिन हम इतने बुरे भी नहीं है जितना की तुम सोच रहे हो हमारी पुलिस फोर्स में सच मुश आधूनिक हतियार और प्रशिक्षित पुलिस वालों की कमी है अगर ऐसा नहीं होता तो युनाइटेड नेशन्स पीस कीपिंग मिशन भारत से आप लोगों को यहां बुलाता ही क्यों मैं जानता हूँ कि एक दिन और एक ही वारतलाप में हम तुम्हारी अपने बारे में राय नहीं बदल पाएंगे लेकिन कुछ दिनों तक हमारे साथ रहने पर तुम्हें खुद ही सचाई का पता लग जाएगा ऐसा करो तुम अभी आराम करो या फिर चाहो तो हमारे शहर की सेर कराओ मैं अडॉल्फ से कह देता हूँ कि वो तुम्हें हमारा ये खूब सुरज शहर धंग से दिखा देगा जैसे ही हमें मार्क मैं ध्यूजर उसके गिरों के बारे में कोई ख़बर मिलेगी हम उस पर धावा बोलने को तयार होंगे तब हम तुम तक खबर मौचा कर तुम्हें बुला लेंगे हाँ खबर मिलते ही तुम लोग तुरंट चले आना इन पिछले दो दिनों ने रनवीर को बहुत कुछ सिखा दिया था उसे थोड़ा थोड़ा समझ में आने लग गया था कि कौन उसे महमान की नजर से देख रहा है और कौन उससे सिर्फ काम लेने की कोशिश कर रहा है कौन उसे शहर की सैर कराने लिए जा रहा है और कौन उसे शहर की भूल भुलईयों में गुमा देना चाह रहा है ये भारत नहीं था, जहां अथिती को देवता की तरह से पूजा जाता था, उसकी जी जान से सेवा की जाती थी, जहां लोग महमान की जान बचाने के लिए अपनी जान को दाओं पर लगा देते थे, उसके मनुरंजन के लिए आसपास से पडोसी, ढोल और डफली लेकर पहु जाने के लिए बड़ी गाड़ी का बंदोबस्त किया जाता था, और फिर उसे उस शहर की सबसे एतिहासिक और दिल्चस्प जगा के साथ परिचित कराया जाता था, यहां के लोग अलग थे और वो सिर्फ अपने काम से काम रखना जानते थे, एक तरह से ये अच्छा भी थ था, क्योंकि प्रनवीर को भी किसी से लोग लगाव बढ़ाने की जरूरत नहीं थी, यह एक ऐसी जगा थी जहां उसे सिर्फ ड्यूटी करने थी, मौज मस्ती नहीं, नाइल्स ने भले ही उसे ओफर बढ़िया दिया था, लेकिन उसने नाइल्स की इस महमान नवाजी को व बैठे बैठे अकड़ गये हैं, नाइल्स कहता है, जैसा तुम्हें ठीक लगे सब इंस्पेक्टर, मैं अडॉल्स से कहता हूँ कि वो तुम्हारे साथ रहे, ताकि तुम्हें किसी बात की दिक्कत ना हो, रनवीर नाइल्स को रोग देता है, यह कहकर की, मुझे लगता है अडॉल्स को आराम की जरूरत है, आप प्लीज उसे थोड़ा आराम करने दीजे, मेरी चिंता मत करिये, मैं अपना खयाल रख सकता हूँ, फिर वो अपनी कमर पर बंधी खुकरी पर हात मार कर बोलता है, यह है ना मेरे साथ, मेरे माबाप का दिया हुआ अशिरवाद, यह क रुख करें, एडॉल्स ने उसे नाइल्स के ओफिस में खाना तो खिला दिया था, इसलिए उसे भूख तो नहीं लग रही थी, फिर उसने उपर की तरफ देखा तो आसमान साफ था, और चौदवी का चांद भी काफी सुन्दर लग रहा था, उसकी चमक से उस उजडे हु वे शहर में हलकी सी रोशनी फैली हुई थी, रनवीर ने हवा की महक लेने की खोशिश की तो उसे तो उसे पहाडों और समुद्र तट पर बहती हवाओं का फर्क समझ में आ गया, यहां हवा में बहुत नमी थी, वो धीरे धीरे एक चौराही की तरफ बढ़ गया और फिर उसने उस शहर को खोले आसमान के नीचे खड़े होकर निहारना शुरू किया, उसे अपने से दूर चारों दिशाओं में हलकी हलकी टिम-टिमाती हुई बत्तियां नजर आने लगी, तीन दिन के इस तनाव पून दोरे के बाद इस तरह बेवजा घूमना उसे काफी नाइल्स का बुलावा आने तक वो इन लम्हों का खुल कर मजा लूटना चाता था, उसने क्राउन प्रिंस सिटी के चक्कर लगाने की सोची, वो इस जगह को अपनी तरह से पहचानना चाता था, आने से पहले उसने इस जगह के बारे में काफी जानकारी ली थी, वो उन किताबी जानकारियों को अपनी आखों से परखना चाता था, उसे पता था कि हेल्सी एक छोटा सा देश है, जिसकी जन संख्या शायद 10 लाख के करीब थी, इतनी जन संख्या तो भारत के छोटे कजबों में हुआ करती थी, इस देश में 8 जिले थे, जिन में से सिर्फ दो ह इसे थे जहां शांती नाम की चीज का निवास था, बाकी के 6 जिलों में आशांती फैली हुई थी, जिसका मूल कारण इसके इध्यास में छुपा था, पहले यहाँ पर भारत की तरह ही अंग्रेजों का राज था, फिर जुती ये विश्प युद्ध के बाद, वो लोग इ पस में ही लड़ते रहते थे, देश की प्रगती और उन्नती के बारे में कोई ध्यान ही नहीं देता था, उसी का नतीजा था, कि आज इन 6 जिलों में इस तरह से तरही तरही मची हुई थी, कुछ दिन पहले आई हुए भूकंप और सुनामी ने यहाँ के लोगों की मुश् पर असल में दिखा जाए तो ये अभी भी विदेशी ताकतों का गुलाम था, क्राउन प्रिंस सिटी भारत के किसी छोटे से कस्बे की छेत्र के बराबर बढ़ा था, हालेकिन यहाँ पर इमारते काफी सुन्दर और बड़ी बड़ी थी, वहाँ खड़े खंडहर बता रहे किसी भी एक दिशा में दस किलो मीटर चलते ही तो वो शहर की सीमा तक पहो जाने वाला था, जहां उसे फिर से शांती सैनेक और विद्रोहियों के बीच हो रहे युद्ध का शोर शराबा सुनना पड़ता था, उसका आज ऐसी जगा जाने का मन नहीं था, रनवीर चाहता थ कि वो आज की शाम शांती से काटे, धंग का खाना खाए और किसी आराम दायक जगा पर जाकर चैन की नीन्द सो जाए, कई दिनों से उसे धंग से नीन भी नहीं आई थी, तब ही उसने देखा कि सामने से एक काले रंग का साया उसकी तरफ ही बढ़ा आ रहा है, चान की वो साया किसी को खोज रहा था, धीरे धीरे उस चांदनी रात में कई और साय भी रास्ते पर उमढ कराने लगे, रंवीर को समझ में आ गया कि वो इस शहर की किसी बदनाम गली में आ गया है, जहां उसे अब वैश्याओं, दलालों, चीटिंग बाज, छिंताई बाजों का स जमने वाली थी, जहां रात की राजा और रात की रानियां अपने अपने जल्वे दिखाने वाले थे, देश में रोजगार की कमी और भुकमरी हो तो आदमी क्या कुछ करने को राजी नहीं हो जा था, रंवीर को उन पर ना तो गुस्सा आ रहा था, और ना ही उनसे कोई भ सब इंस्पेक्टर रंवीर सिंग ने गी, शर्मा गय क्या? रंवीर ने जब अपना नाम सुना तो चौक गया, और फिर रुक कर मुण कर देखने की कोशिश की कि आखिर इस शहर में ऐसी जगा में उससे कौन पहचान सकता है? रंवीर ने देखा कि वो काला साया बड़े अ सामने एडॉल्फ खड़ा है, उसने हलके रंग की पतलून और रंग बेरंगी फूलों की प्रिंट से भरी एक शर्ट पहन रखी है, उसके चहरे पर एक बड़ी सफेद मुस्कान फैली हुई थी, रंवीर ने मन ही मन सोचा, अब इसको क्या हो गया? रात की चांदनी में यह लोगों पर कोई भूत प्रेथ की आत्मा समा जाती है क्या?